Ladli bahna Awas Yojana के अंतर्गत वर्ष 2024 में किन किन महिलाओं को पक्का मकान मिलेगा, आज हम आपको सूची दिखाने वाले हैं। साथ ही लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत वर्ष 2024 में महिलाओं को पक्के मकान मिलने वाले हैं। साथ ही वीडियो में आपके काम आने वाली जानकारी बताएंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। मध्यप्रदेश में करीब चार लाख पिचहत्तर हजार महिलाओं को मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत पक्के मकान बनाने के लिए लाडली बहनों को दो दो लाख रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी और लाड़ली बहना आवास योजना की पहली किस्त पक्का मकान बनाने के लिए एक लाख पचास हजार रुपए वर्ष 2024 में मिल सकते हैं। लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत जिन महिलाओं ने फॉर्म भर दिया है उन्हीं महिलाओं को लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत पक्का मकान दिया जाएगा। Ladli bahna Awas Yojana की सूची जारी हो चुकी है, तो अगर आपका नाम सूची में है तो आपको वर्ष 2024 में पक्के मकान मिल सकते हैं। साथ ही लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत आपका फॉर्म भरा हुआ है या फिर नहीं है, आप ऑनलाइन अपने फॉर्म का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत पिछले नौ वर्षों में चार करोड़ से ज्यादा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत पक्के मकान दिए जा चुके हैं, जिसमें एक पॉइंट पैंतीस करोड़ एससी या फिर एसटी लाभार्थियों को पक्के मकान दिए गए हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत भी पक्के मकान दिए जाएंगे। Ladli bahna Awas Yojana के अंतर्गत पक्के मकान किसे दिए जाएंगे, तो प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण में निरस्त हुए आवेदन पत्र हैं उनको पक्के मकान दिए जाएंगे। साथ ही भारत सरकार के एमआईएस पोर्टल पर पंजीकरण में छूटे हुए परिवारों को लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत पक्के मकान दिए जाएंगे। साथ ही वर्ष 2011 की जनगणना आवास प्लस की सूची में छूटे हुए परिवारों को पक्के मकान दिए जाएंगे। साथ ही केंद्र या फिर राज्य सरकार की आवास योजना के लाभ से वंचित परिवारों को लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत पक्के मकान दिए जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत पात्रता क्या है। लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत पक्का मकान उन्हीं को मिलेगा जिनके पास कच्ची छत वाले दो कमरे वाला मकान है। ऐसे परिवार जिनकी मासिक आमदनी बारह हजार रुपए से कम है, जो आयकर दाता नहीं है। साथ ही उन परिवारों को भी पक्के मकान दिए जाएंगे जिनके पास ढाई एकड़ तक की सिंचित जमीन है या फिर पांच एकड़ तक की असिंचित जमीन है। जिन परिवार के पास चार पहिया वाहन नहीं है और परिवार में कोई भी सरकारी कर्मचारी नहीं है, उन्हीं को लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत पक्के मकान दिए जाएंगे। Ladli bahna Awas Yojana के फॉर्म ग्राम पंचायत में शिविर लगाकर भरे गए थे और फॉर्म इस तरह के भरे गए थे। साथ ही इस फॉर्म में आपको एक पावती रसीद भी दी गई होगी। अगर आपके पास पावती रसीद है तो इसका मतलब आपको मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत पक्के मकान दिए जाएंगे। तो साथियों जल्दी से हमें कमेंट करके बताएं, लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत आपने फॉर्म भरवाया था या फिर नहीं भरवाया है। चार लाख पिचहत्तर हजार से ज्यादा मध्यप्रदेश में मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत पक्के मकान दिए जाएंगे। ये मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना मध्यप्रदेश सरकार की योजना है। अब हम आपको दिखाने वाले हैं कि लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत किन किन महिलाओं के द्वारा फॉर्म भरे गए हैं, सूची कैसे चेक कर सकते हैं। अगर आपको ये जानना है कि आपके गांव में मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत पक्के मकान किन किन महिलाओं को दिए जाएंगे, तो प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के इस पोर्टल पर सूची जारी हो चुकी है और किन किन को वर्ष दो में पक्के मकान दिए जाएंगे। यहां से आप सूची चेक कर सकते हैं। जिसका नाम सूची में होगा उन्हीं महिलाओं के नाम से पक्के मकान जारी किए जाएंगे। मध्यप्रदेश की लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत फॉर्म भरने वाली महिलाओं की सूची चेक करना है तो यहाँ पर आपको प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के पोर्टल पर मिलता है हितधारक, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो एक नंबर ऑप्शन है आई ए वाई या फिर पी एम ए वाई लाभार्थी, यानी कि यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। सबसे पहला जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको मिलता है सर्च बेनिफिशियरी। सबसे पहले पूछा गया है रजिस्ट्रेशन नंबर। अगर आपने लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत फॉर्म भरा है तो पावती रसीद में आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है, वो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर टाइप करके सबमिट कर सकते हैं। अगर आपके पास लाड़ली बहना आवास योजना के रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो आपको क्लिक कर देना है एडवांस सर्च पर। जैसे ही मैं एडवांस सर्च पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमसे पूछा जाएगा सबसे पहले राज्य का नाम, यानी कि यहाँ पर आपको मध्यप्रदेश सेलेक्ट कर लेना है क्योंकि मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना मध्यप्रदेश सरकार की योजना है। उसके बाद में डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, आपका जो भी गृह जिला है वो जिले का नाम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में आपका जो भी ब्लॉक है ब्लॉक का नाम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में पंचायत का नाम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में स्कीम में यहाँ पर मिलता है मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना सेलेक्ट करेंगे। फाइनेंशियल ईयर में यहाँ पर आपको दो हज़ार तेईस चौबीस सेलेक्ट कर लेना है क्योंकि मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना के जो फॉर्म भरे गए थे वो वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में भरे गए थे। और उसके बाद में आपको सर्च पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों हम सर्च पर क्लिक करेंगे तो मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत फॉर्म भरने वाली महिलाओं की सूची इस तरह से आ जाएगी। सबसे पहले यहाँ पर मिलता है बेनिफिशियरी आईडी, यानी कि लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत फॉर्म भरने वाली महिलाओं की आईडी दी गई है। उसके बाद में किसके नाम से फॉर्म भरा गया है उस महिला का नाम मिलेगा। उसके बाद में फादर या फिर हस्बैंड का नाम मिलेगा। उसके बाद में बीपीएल नंबर दिए जाएंगे। यहाँ पर आपको हाउस का स्टेटस मिल जाएगा, यानी कि आपका हाउस अप्रूव हुआ है या फिर नहीं हुआ है यहाँ पर आपको मिल जाएगा, यानी कि लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत पक्के मकान आपको जारी हुए हैं या फिर नहीं हुए। उसके बाद में लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत आपके सैंक्शन नंबर क्या है, यानी कि पक्का मकान सैंक्शन होने का एक नंबर होता है, वो नंबर यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। साथ ही लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत पक्के मकान बनाने के लिए आपको कितने रुपए दिए गए यहाँ पर आपको अमाउंट रिलीज के ऑप्शन में मिल जाएगा। Ladli bahna Awas Yojana के अंतर्गत फॉर्म भरने वाले की अगर हमें डिटेल चेक करना हो कि उसका बैंक खाता जुड़ा हुआ है या फिर नहीं है, उसके बाद में जो किस्तें दी जाएगी वो कैसे मिलेगी, तो यहाँ पर आपको बेनिफिशियरी आईडी दी गई है, इस आईडी को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में फिर से हमें स्टेक होल्डर्स पर क्लिक कर देना है और स्टेक होल्डर्स में यहाँ पर आपको मिलता है आई ए वाई या फिर P M A Y G beneficiary, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर से ये सर्च बेनिफिशियरी डिटेल का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमने जो रजिस्ट्रेशन नंबर कॉपी किए हैं वो यहाँ पर टाइप करना है और सर्च पर क्लिक करना है। उसके बाद में इस तरह से डिटेल आ जाएगी। Ladli bahna Awas Yojana के अंतर्गत फॉर्म भरने वाली महिला की डिटेल इस तरह से आ जाएगी। यहाँ पर सबसे पहले राज्य का नाम, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक, पंचायत, विलेज का नाम मिलेगा, किसके नाम से फॉर्म भरा गया है।
वो उसका नाम मिलेगा। उसके बाद में यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ दी जाएगी और यहाँ पर बीपीएल फैमिली आईडी नंबर भी दिए जाएंगे, यानी कि पर्सनल डिटेल इस तरह से चेक कर सकते हैं। और आपने लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत फॉर्म भर दिया है तो आप ऑनलाइन भरे गए फॉर्म की डिटेल इस तरह से चेक कर सकते हैं कि आपकी डिटेल सही है या फिर नहीं है। उसके बाद में यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट डिटेल मिलती है, यानी कि आपका बैंक खाता लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत जो फॉर्म भरा गया है उससे जुड़ा हुआ है या फिर नहीं है। यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर, बैंक का नाम और यहाँ पर अकाउंट स्टेटस में वेरीफाइड होना चाहिए, साथ ही authenticated by UIDAI and verified by PFMS ये भी लिखा हुआ होना चाहिए। इसका मतलब है कि लाड़ली बहना आवास योजना या फिर प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत आपका पक्का मकान जारी हो चुका है। यहाँ पर आपको सैंक्शन एंड कंप्लीटेशन डिटेल में एडमिनिस्ट्रेटिव सैंक्शन नंबर मिल जाएंगे और आपका मकान वर्ष 2024 में कब जारी किया गया है तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं 6 जनवरी 2024 को ये पक्का मकान जारी किया गया और प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत जारी किया गया और इस परिवार को पक्का मकान बनाने के लिए एक लाख तीस हजार रुपए दिए जाएंगे। उसके बाद में ऑर्डर शीट डिटेल में यहाँ पर आपको मिल जाएगा कि पहली किस्त आपको दी गई है वो किस तारीख को दी गई है। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं पाँच दो दो हज़ार चौबीस को इस परिवार को पहली किस्त आपके पेमेंट जो किया गया है वो कौन से बैंक खाते में किया गया है उसके लास्ट के चार नंबर मिल जाएंगे। और लाड़ली बहना आवास योजना हो या फिर प्रधानमंत्री आवास योजना हो उसके अंतर्गत जो किस्तें दी जाती है वो आधार कार्ड से जुड़े हुए बैंक खाते में दी जाती है और कब आपके खाते में रुपए आए हैं वो तारीख भी यहाँ पर मिल जाएगी। तो पाँच फरवरी 2024 को इस परिवार को पहली किस्त पक्का मकान मिलने के लिए जारी की गई है। और पक्का मकान बनाने के लिए यहाँ पर तीन किस्तें दी जाएगी और पहली किस्त बत्तीस हजार पाँच सौ रुपये इस परिवार को पक्का मकान बनाने के लिए मिल चुकी है। और पक्का मकान बनाने के लिए दूसरी किस्त जब मकान की छत लगाई जाएगी उस समय दिए जाएंगे और उसके बाद में तीसरी किस्त मकान कंप्लीट होने के बाद में दिए जाएंगे। तो पक्का मकान बनाने के लिए तीन किस्तों के द्वारा एक लाख तीस हजार रुपए प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत दिए जाते हैं। साथ ही जिस परिवार को पक्का मकान दिया जाएगा उसकी इंस्पेक्शन डिटेल्स इस तरह से दिखाई जाएगी, यानी कि उन परिवार की फोटो इस तरह से दिखाई जाएगी और वर्तमान में जो मकान की स्थिति क्या है, कच्चा मकान है, उसकी फोटो इस तरह से दिखाई जाएगी। तो मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत भी जिस परिवार को पक्का मकान जारी किया जाएगा इसी तरह की डिटेल दिखाई जाएगी। और वर्ष 2024 में मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना के अंतर्गत चार लाख पिचहत्तर हजार से ज्यादा परिवारों को पक्के मकान दिए जा सकते हैं। साथियों, आज हमने आपको बताया कि मुख्यमंत्री लाड़ली बहना आवास योजना वर्ष 2024 के अंतर्गत किन किन परिवारों को पक्के मकान मिल सकते हैं, हम सूची कैसे देख सकते हैं। उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी, कुछ नया सीखने और जानने को जरूर मिला होगा। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।